नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। आज के लेकिन एपिसोड में कुछ थोड़ा सा फर्क है। जो नज़र है वो सिर्फ मेरी नहीं है, मेरे साथ दो विशिष्ट मेहमान भी हैं, उनकी भी नज़र होगी हमारे इस खास कार्यक्रम पे। आज हम बात करेंगे हिंदुस्तान के मीडिया के पहले शहीद पर। मैं बात कर रहा हूं मौलवी मोहम्मद बक़र साहब का, जिनका अभी डेथ एनिवर्सरी 16 सितंबर को मनाया गया। ये हिंदुस्तान की इतिहास में पहले जर्नलिस्ट हैं जिनको शहीद किया गया था। अंग्रेज़ों को अंग, के अंग्रेज़ों ने 1857 में उनकी कवरेज से नाराज होकर उनको एग्जीक्यूट किया था, उनको तोप से उड़ा दिया गया था दिल्ली में। आज हमारे साथ इस मुद्दे पे उन पर और आज के कॉन्टेक्स्ट में मीडिया पर जिस तरह का हमला हो रहा है उस तरह से उनका जो एग्जीक्यूशन था वो क्यों और कैसे महत्वपूर्ण हो जा रहा था, इस पर हम आज बात करेंगे। तो हमारे साथ दो विशिष्ट मेहमान हैं। सबसे पहले हैं हमारे साथ मासूम मुरादाबादी साहब, जो उर्दू के काफ़ी बड़े पत्रकार हैं। उन्होंने मौलवी मोहम्मद बक़र साहब पर बायोग्राफी भी लिखी है। पहले उन्होंने उर्दू में किताब लिखी थी और अभी उसका हिंदी में ट्रांसलेशन भी आया है, जिसका नाम है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और उर्दू पत्रकारिता। मेरे दूसरे मेहमान हैं जयशंकर गुप्ता, जो बहुत सीनियर पत्रकार हैं, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के मेंबर भी हैं, प्रेस एसोसिएशन में भी बहुत लंबे समय से ऑफिस बेरर हैं। स्वतंत्र मीडिया के बुलंद आवाज़ों में से आप दोनों का हमारे कार्यक्रम में बहुत आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बातचीत शुरू करते हैं मुरादाबादी साहब आपसे, क्योंकि आपने मौलवी बाकर साहब के ऊपर बायोग्राफी लिखी है। तो अगर हम कॉन्टेक्चुअलाइज करने की बात करें कि आज के हिंदुस्तान में उनकी जो ज़िंदगी थी, वो जिस तरह की पत्रकारिता करते थे, उसकी शुरुआत कैसे हुई, हम लोग चर्चा कर रहे थे कि 16 सितंबर अठारह सौ सत्तावन में उनको एग्जीक्यूट किया गया था। अठारह सौ सैंतीस के करीब से उन्होंने अपना अखबार निकाला था, दिल्ली उर्दू अखबार, जो एक वीकली अखबार होता था। तो किन परिस्थिति से, किस सोशल बैकग्राउंड से थे, उनकी पत्रकारिता की खासियत क्या थी, क्या हम यूं कह सकते हैं कि वो शायद अठारह सौ सत्तावन में जिस तरह की कवरेज की, तो वो हिंदुस्तान के पहले रिकॉग्नाइज्ड और उसकी वजह से पीनलाइज्ड वॉर कॉरेस्पॉन्डेंट थे? बताइए।
देखिए, आम तौर पर कोई भी इवेंट होता है तो उसकी रिपोर्टिंग रिपोर्टर्स करते हैं, लेकिन अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, जिसके बारे में सभी लोग जानते हैं कि वो कितना बड़ा रिवॉल्ट था अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, इस इवेंट की जो रिपोर्टिंग थी ख़ुद Maulvi Mohammad Baqar ने अपने कलम से की थी
जी बिल्कुल। जी जी।
और एक बड़ी तफसीली रिपोर्ट उन्होंने अपने अखबार में छापी जो ये बताती थी कि किस तरह से अंग्रेज़ों के पैर उखड़ गए हैं और उनको बागियों ने किस तरह से ज़ेर कर दिया है, पसपा कर दिया है।
हम्म हम्म
जब दोबारा अंग्रेज़ों ने फ़तेह पाई और उस रिवॉल्ट पर काबू पा लिया तो जिन पहले आदमियों को, यानी जो चंद ऐसे लोग थे जिन्हें मौत के घाट उतारा गया, उन चंद लोगों में Maulvi Mohammad Baqar भी शामिल थे, जिन्हें सोलह सोलह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली में खूनी दरवाजे के पास तोप के दहाने पर रखकर उड़ा दिया गया था।
जी। हम्म
और एक अजीब बात यह है कि ना तो उनके ख़िलाफ़ कोई केस बनाया गया, ना कोई मुकदमा चला, ना कोई हियरिंग हुई, ना उनका जुर्म साबित करने की कोशिश की गई। सिर्फ इस बुनियाद पे कि उन्होंने सच्चाई का साथ दिया था और अपने अखबार में सच लिखा था और आवाम को ये बताया था कि ये अंग्रेज़ अंदर से कितने बुज़दिल हैं और इनकी इनकी जो जो ये हुकूमत है, जो इन्होंने इस मुल्क पर कब्ज़ा किया है, इसको कितनी आसानी से ख़त्म किया जा सकता है। ये कुछ बागियों ने, कुछ रिवॉल्ट करने वालों ने अपनी कामयाबी से ये साबित कर दिया था।
हम्म जी।
अब Maulvi Mohammad Baqar का किरदार अगर हम उस पर गुफ्तगू करें तो बहुत अजीम किरदार है उनका।
हम्म
वो यहाँ एक जगह है कश्मीरी गेट, उसके पास उनकी कब्र है और वहाँ उन्होंने एक इमामबाड़ा भी कायम किया था और उस इमामबाड़े में सबको आने की इजाज़त थी, यानी वो किसी स्पेसिफिक मज़हब के लिए नहीं था, बल्कि वो कहते थे कि ये यहाँ पर हिंदू भी आ सकते हैं, मुसलमान भी आ सकते हैं, शिया भी आ सकते हैं, सुन्नी भी आ सकते हैं।
जी, हम्म
तो वो एक हिंदू मुस्लिम यकजहती के बड़े अलम्बरदार थे।
अठारह सौ सत्तावन की जो अपराइजिंग थी उसमें मतलब हिंदू मुसलमान यूनिटी एक उसका एक बहुत बड़ा एक फैक्टर भी था।
जी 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 हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। और आ, वो दिल्ली कॉलेज में उस्ताद भी थे। दिल्ली कॉलेज जो है उसमें वो फ़ारसी भी पढ़ाते थे और उन्होंने अपने दौर में जब
जी हाँ जी।
सहाफ़त या पत्रकारिता या जर्नलिज्म जो था बहुत डेवलप नहीं था और बेशतर शुरुआती दौर था बिल्कुल, और अखबारों की सर्कुलेशन 100, 200, 300 होती थी, इससे ज़्यादा नहीं होती थी।
जी। तो शुरुआती दौर की खास जी।
और बहुत सारे अखबार जो है हाथ से लिख कर के छापे जाते थे, जिन लोगों के पास प्रिंटिंग के।
तो आपने जब उन पे किताब लिखी तो आपको किस तरह का रिसर्च मटेरियल मिला, आपको कहाँ मिला इस तरह के सारे, मतलब आर्काइव्स में कुछ मिला या निजी कलेक्शंस में था लोगों के पास?
देखिए, जब अट्ठारह सौ सत्तावन की डेढ़ सौ साल सेलिब्रेशन मनाया जा रहा था तो एक प्रेस क्लब ने एक प्रोग्राम किया Maulvi Mohammad Baqar की याद में,
जी। जी।
तो मैं भी उसमें शरीक था। तो मैंने जब ये कुछ पत्रकार थे जो बता रहे थे कि Maulvi Mohammad Baqar की कितनी बड़ी कुर्बानी है,
जी।
तो मुझे ये वो प्रोग्राम उसने बहुत स्ट्राइक किया और फिर मैंने सोचा कि इस पर कुछ लिखना चाहिए।
हम्म।
लेकिन जब मैंने लाइब्रेरियों का रुख किया तब मुझे कुछ मिला नहीं मटेरियल, क्योंकि इस पर कोई किताब नहीं है।
तब आपको कुछ खास मिला नहीं।
Maulvi Mohammad Baqar पे उस वक्त तक कोई किताब नहीं आई थी किसी भी लैंग्वेज में।
जी। जी।
तो मुझे बड़ी मुशक्क़त हुई, बड़ी मुश्किलात पेश आई। जहाँ जहाँ मैं जाता था कहीं से कुछ मिलता था, कहीं से कुछ मिलता था। कोई जब जाहिर है किसी सब्जेक्ट पे किसी ने कोई किताब ना लिखी हो, हमारे पास क्या सोर्स हो सकता है।
तो कोई सोर्सेस ही नहीं मिल रहे होंगे।
जी जी। तो नेशनल आर्काइव्स में कुछ फाइलें हैं दिल्ली उर्दू अखबार की।
आई सी।
जी। इसकी कुछ फाइलें अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में हैं, मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी में हैं। कुछ फाइलें इसकी हैदराबाद में सालार जंग म्यूज़ियम की लाइब्रेरी में हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत बिखरी हुई हालत में अलग अलग है।
तो अलग अलग जगह से बिखरी हुई हैं और उनको आपने सोर्स बना के आपने फिर अपनी किताब पे काम किया।
जी जी। जी जी।
जयशंकर जी, आपकी तरफ रुख करना चाहता हूँ कि हम एक चीज़ देखते हैं, हम पिछले दिनों जब बात हुई और हमने ये कार्यक्रम करने का सोचा तो हमने देखा कि हमारी एक बहुत बड़ी अपने कंटेम्प्रेरी मीडिया के तमाम फ्रेटर्निटी की इनएडिक्वेसी बोलेंगे कि इनके बारे में जानकारी बहुत कम है। 2007 में जब डेढ़ सौ साल पूरे होने का अठारह सौ सत्तावन के, तब उस पर जब बातचीत शुरू हुई थी और उस समय जिक्र भी हुआ था, लेकिन उसके बाद से कोई रेगुलर वो हमारे डिस्कोर्स में शामिल नहीं हुए। उसके पीछे एक मेन कारण ये भी है कि जो हमारा जो हिंदुस्तान में जो सेक्युलर डिस्कोर्स है उसमें ऐसे भी जो लोग जिनके नाम के आगे एक मौलवी लिखा हुआ आता है तो एक उनके जो योगदान है उसको आ, माना जाता है कि शायद उतना सेक्युलर डिस्कोर्स में उतना मीनिंगफुल नहीं होगा।
तो एक वरिष्ठ पत्रकार होने के नाते आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं और आज के युग में जिस तरह से मीडिया पे अटैक्स हो रहे हैं, उसमें मौलवी मोहम्मद बाकर साहब को याद करना, उनकी जो पत्रकारिता में जो ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी थी, जिस तरह से उन्होंने उस समय के जो नागरिक थे उनको उस समय के शासन के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए जैसे उन्होंने एनकरेज किया था या उस तरह की रिपोर्टिंग की, जैसे मासूम मुरादाबादी साहब बता रहे थे, तो आप कैसे इस चीज़ को देखते हैं?
नहीं नीलांजलि, <clears throat> सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो अठारह का की जो जन क्रांति थी उसको लेकर के ही लोगों ने विवाद खड़ा करने की कोशिश की, चूँकि अंग्रेज़ों का उस समय का दौर था, तो सिपाही विद्रोह या गदर या ये कह करके उसको अंडर अंडर वैल्यू करने की कोशिश की गई, लेकिन दरअसल ये बात थी नहीं।
जी। हाँ, उसको अंडर वैल्यू करने की कोशिश जी।
उसमें सिपाही तो थे, ठीक है, जिस तरह से अंग्रेज़ों ने हिंदू और मुसलमानों को डिवाइड करने के लिए कारतूस में सुअर की चर्बी या गाय का ये लगाया था, ये सब करके, तो उसको लेकर के गुस्सा तो था लोगों का, भड़का था, विद्रोह हुआ, लेकिन धीरे धीरे उसमें फिर आम जन भी शामिल होने लगा, किसान, मजदूर या और तबके भी शामिल होने लगे, छोटे छोटे जो रजवाड़े थे वो लोग भी उसमें शामिल होने लगे और एक बड़ा मूवमेंट का रूप ले लिया।
हम्म। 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 जी।
तो उस समय देखिए, उस समय तो हमारा जो पत्रकारिता था, भारत की जो पत्रकारिता थी वो बहुत ही प्रीमेच्योर युग जैसे कहेंगे कि बहुत ही शुरुआती दौर हुआ, शुरुआती दौर था ये।
शुरुआती शुरुआती दौर। हाँ।
तो उसमें हिंदी के भी कुछ रहे होंगे, कुछ उर्दू के रहे होंगे, कुछ अंग्रेजी के भी रहे होंगे, लेकिन चूँकि दिल्ली का जो दौर था उसमें चूँकि आखिरी बादशाह थे हमारे बहादुर शाह जफर साहब, तो उनके दौर की ये पत्रकारिता जो शुरू हो रही थी, तो ये जैसे दिल्ली अखबार था इनका अपना मौलवी बाकर साहब का, तो उसका भी नाम पहले कुछ और था शायद, वो मेरे ख्याल से अखबार दिल्ली था, फिर बाद में वो दिल्ली उर्दू अखबार हुआ, फिर उसको शायद कुछ दिनों तक के लिए वो शायद अखबारुल जफर भी कर दिया था, चूँकि दरबार का ही बेसिकली रहता था उस समय, जो भी रहते थे अखबार या शायर या कवि जो होते थे।
हम्म। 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 करीब हाँ, उनका जो सोशल बेस था वो भी खुद उसी समाज से उभर के आए होंगे।
लेकिन वो हाँ, लेकिन उससे दूसरा ये भी था कि एक जो अभी बता रहे थे हमारे मासूम भाई कि उनका एक जो सेकुलर क्रेडेंशियल था, उस समय भी जब विद्रोह बगावत की बात शुरू हो गई थी तो उस समय अंग्रेज़ों ने कोशिश की कि कुछ इन लोगों में आपस में लड़ाइयाँ कीजिए, झगड़े कराए जाए।
हम्म। जी।
तो मुझे याद आता है शायद इनकी किताब से ही मैंने देखा था उसमें कि वो ईद का मौका था, उस पर मस्जिद से फतवा या फरमान जारी हुआ कि साहब कोई गोकशी नहीं होगी,
हम्म
ताकि उसको ये लोग बहाना बना करके दंगे कराएंगे, झगड़े कराएंगे।
जी।
तो उस समय उन्होंने बैन करवाया था।
नहीं, उसमें तो लगातार कोशिश की जाती है।
हाँ।
मैंने कई विद्वानों की किताबें भी पढ़ी हैं कि किस तरह से बाबर के ज़माने से ईद के समय में अ, मतलब गाय नहीं की बलि नहीं, मतलब स्लॉटर नहीं होता था, तो उस तरह के
हाँ, नहीं कटेगी, हाँ हाँ हाँ, तो इस तरह के तमाम उदाहरण थे। लेकिन चूंकि बाद के दौर में एक ऐसी राजनीति इस देश में विकसित होने लग गई थी जिसको इस कल्चर को दबा के रखना था, जहां पर सेकुलर क्रेडेंशियल्स आते हैं।
जी। मतलब हम आपकी जो डिवीजन है ये उस समय नहीं थी।
हाँ, नहीं था, लेकिन उसको दबाने की कोशिश की गई, उस बात को भरने नहीं दी गई, चाहे वो बाद के दौर में जो भी था कि क्योंकि उनकी राजनीति जो थी इसी पर टिकी हुई थी कि हिंदू और मुस्लिम डिवाइड कितना होगा।
जी। हम्म। हम्म।
जब हिंदू मुस्लिम डिवाइड होगा तो उनकी राजनीति चलेगी। तो एक सुनियोजित कोशिश हुई।
हम्म।
दुर्भाग्य की बात है कि उसके सामने वाली जो राजनीति थी उसने कभी उसको काउंटर करने की जरूरत नहीं समझी।
हम्म।
मतलब आज सबसे बड़ी बात है कि देखिए मौलवी बाकर जो है पहले शहीद हमारे हो सकते हैं भारतीय पत्रकारिता के इतिहास में पहला शहीद पत्रकार हो सकता है जिसको तोप के गोले के से उड़ा दिया, तोप के बहाने पे रख करके उनको गोले से उड़ा दिया गया और उनकी कहीं चर्चा ही नहीं।
जी।
मतलब हम लोग, हम भी अगर इनकी किताब का जिक्र नहीं होता तो शायद उतना हम जान नहीं पाते।
जी।
तो अच्छा ये भी रहा है, मतलब इसको आप देखिए जब संतान
मासूम भाई ये भी बता रहे थे अभी कि उनको जो एग्जीक्यूट किया गया, तोप से उड़ा दिया गया, तो उनके खिलाफ कोई केस नहीं हुआ, कोई किसी तरह का इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ।
नहीं, अब एक एक बताया गया है, बात तो ये थी कि चूंकि जब से बादशाह सलामत ने उन्होंने जब रिवोल्ट कर दिया या उसमें शामिल हो गए वो, तो उस समय पूरा का पूरा अखबार जो है विद्रोही तेवर लेकर के आ गया था।
जी। हम्म।
अंग्रेज़ों ने उस समय के लिखा भी था कि भाई किस तरह से जो अखबार हैं, छोटे देसी अखबार हैं, वो किस तरह से बगावत को हवा दे रहे हैं, ये सारी बातें थी।
हम्म। जी।
लेकिन बहाना क्या बनाया गया? बहाना ये बनाया गया कि साहब कोई कोई अंग्रेज़ कलेक्टर था या कोई अफसर था तो वो डर के मारे इनके यहाँ आके छिप गया था और ये उसको बचा नहीं पाया।
हम्म। इनके बाकर साहब के यहाँ, हाँ,
बाकर साहब के यहाँ किसी मस्जिद में कहीं रखा था या कहीं होगा, उनको बचा नहीं पाया।
तो उनको बचा नहीं पाए, वो उनका उनका जुर्म
तो उसने जो था अंग्रेज अफसर था, उसने कोई एक मजमून लिख करके एक लिफाफे में पैक किया, डिलीबरेट और नहीं, उसका ये था, वो उस लिफाफे को रख करके उस कहा कि जो भी पहला अंग्रेज अफसर मिलेगा, जब रिवोल्ट खत्म हो जाएगी या कुछ होगा, तो जो पहला अंग्रेज अफसर मिलेगा उसको दे देना।
कि वो डेलिबरेटली उन्होंने वो किया। हम्म। हम्म। हम्म।
तो बाकर साहब ने तो उसको दे दिया। अब उसमें लिखा हुआ था कि साहब इसने हमको, हम इसके यहाँ शरण में गए थे लेकिन इसने हमको बचाया नहीं, बचा नहीं सका ये। अब उसको ग्राउंड बना करके कि साहब ये अंग्रेज अफसर को मरवाने में शामिल था, अब ये बहाना बना करके उनके ऊपर ये किया गया था, उनको प्रोसिक्यूट किया गया या जो भी कहिएगा कि एग्जीक्यूट किया गया, तो फिर गोले से दाबा गया।
अच्छा, मतलब वो हम्म। जी।
तो इस तरह की चीज़ें थी। मतलब सबसे बड़ी बात थी कि उस समय मतलब हमारे कहने का जो मेन फोकस है कि हिंदू और मुसलमान मिल करके लड़ रहे थे।
जी।
सत्तावन की पहली क्रांति से लेकर के और उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस तक सब मिल करके लड़े हैं।
हम्म।
लेकिन उसको इस ढंग से डिविसिव जो राजनीति हमारे यहाँ हुई है उसको उस ढंग से प्रोजेक्ट किया गया, कभी उस पर गौर ही नहीं किया गया।
हम्म। जी।
मतलब आप देखिए कि जैसे मान लीजिए कि जब भी कभी इतिहास लिखा जाता है या बात होती है तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे साहब, मजहरुल मजहरुल हक साहब थे, बहुत लड़ाई लड़े फ्रीडम मूवमेंट में थे, लेकिन बाकी हजारों हजार लोग जो शामिल थे उनका कहीं जिक्र ही नहीं आता।
जी जी जी।
हमारे एक मित्र हैं शाहनवाज कादरी, उन्होंने किताब लिखी है, मोटी किताब लिखी है, लहू बोलता है, कि फ्रीडम मूवमेंट में कितने मुसलमान छोटे से लेकर के बड़े लेवल तक शहीद हुए थे, उनका कहीं जिक्र नहीं।
जी। हम्म। हम्म।
उसमें पूरा उन्होंने सिलसिलेवार एक एक उसकी तारीख करके बनाया उन्होंने लिखा हुआ है। तो अब सबसे दुर्भाग्य की बात है, आज जो है जिस ढंग से हो रहा है, आज की पत्रकारिता जैसे आप चर्चा कर रहे थे, आज की पत्रकारिता में क्या है, मतलब उस समय तो उन्होंने थोड़ा सा लिखा उस पर हो गया, आज तो ऐसे ही कोई लिखने को कोई तैयार ही नहीं है, कोई दिखाने को तैयार ही नहीं है।
जी जी।
आज हम दिव्य दृष्टि से बात करते हैं।
तो जिस तरह से मतलब पत्रकारों को टारगेट किया जा रहा है, कोई ऐसा नहीं कि सिर्फ आज के इस ये सरकार कर रही है, पहले भी हो रहा है, लेकिन शायद कुछ ज़्यादा कंसर्टेड तरीके से हो रहा है। मैं कुछ आंकड़े देख रहा था कि कुछ एक फ्री स्पीच कलेक्टिव करके एक संस्था है, उन्होंने पाया है कि कि दो 2010 के बीच से लेके 2020 के बीच में करीब एक सौ चौवन भारतीय पत्रकारों को अलग अलग या तो उनको गिरफ्तार किया गया या उनको सरकार की हॉस्टिलिटी फेस करनी पड़ी, जिनमें से करीब 40 परसेंट लोगों को 2020 में मात्र करना पड़ा। और 2020 ये वो वर्ष है जो पैंडेमिक का युग है। पैंडेमिक के युग में जो कोविड की वजह से जो ऑफिशियल जो नैरेटिव है उसके खिलाफ जो पत्रकारों ने लिखा है, तो उनके भी ऊपर केसेस हुए हैं, उनके ऊपर केसेस एपिडेमिक एक्ट में भी हुए हैं, यूएपीए के अंतर्गत भी किए गए। सबसे जो स्ट्रॉन्ग कानून होता है उसके अंडर अरेस्ट किए जाते हैं। तो हम लोग अभी कुछ दिन पहले जो कार्यक्रम हुआ था प्रेस क्लब द्वारा बाकर साहब की डेथ एनिवर्सरी पे, तो मैं सुन रहा था कि आपने जो अपनी जो टॉक दिया था उसमें आप बोल रहे थे कि, कि आज के युग में मोहम्मद बाकर साहब को याद करना इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि मीडिया और जर्नलिस्ट पे भी आज भी उसी तरह का अटैक हो रहा है। और साथ ही जो हिंदू मुसलमान की यूनिटी की जो बात के लिए लगातार जो बाकर साहब अपने पत्रकारिता में और अपने ज़िंदगी में जिस तरह की का उन्होंने उनका जो प्रयास रहता था, तो उस कॉन्टेक्स्ट में अगर हम आज थोड़ा सा अगर लाइट तरीके से मैं इस चीज़ को आपके सामने पेश करने की कोशिश करूं, तो क्या आप कहेंगे कि Maulvi Mohammad Baqar हिंदुस्तान में सरकार के नज़रिए में पहले प्रेस्टिट्यूट थे?
<laughs> आज की तारीख में तो यही कहा जाता, जो जो हाँ जो देखिए देखिए मैं यही कहना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने या जिनके पुरखे मतलब जो पूर्वज थे, उन्होंने फ्रीडम मूवमेंट में जरा सा भी भाग नहीं लिया कि उनका नाम निशान नहीं मिलता है, वो लोग आज राष्ट्रभक्ति का, देशभक्ति का सर्टिफिकेट बांट रहे हैं।
मतलब आज के तारीख में तो प्रेस्टिट्यूट शब्द जो है ऑफिशियल डिस्कोर्स का हिस्सा है। जी। जी।
तो जाहिर सी बात है कि अगर आज मौलवी बाकर जयशंकर गुप्त का हो तो भी कहेंगे, लेकिन मौलवी बाकर अगर निकल गया, मौलवी नाम निकल गया, तो फिर तो वो जरूर देशद्रोही ही है, वो प्रेस्टिट्यूट है या जो भी जितने भी शब्द गढ़ सकते हैं आप गढ़ के दिखा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये तो इसमें कहीं दो, लेकिन सब सबसे बड़ी बात यह है कि आज का जो मीडिया है, देखिए मीडिया पे जैसे आपने कहा कि पहले भी होते रहे, हमले होते रहे, इमरजेंसी में Censorship लगी, या अठारह सौ सत्तावन में भी गैगिंग एक्ट पहली बार अंग्रेजों ने उसी समय शुरू किया था, तो उससे लेकर के, लेकिन आज कोई Censorship नहीं है।
जी। हम्म।
आज कोई इमरजेंसी नहीं है, लेकिन उससे ज़्यादा मतलब जो हम लोग कहते हैं कि आप वो आपातकाल था तो ये आफतकाल है। मतलब आप कुछ भी लिख रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं और उसके बाद अपने घर सलामत होकर जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं, या अपने घर में ठीक से रह सकते हैं कि नहीं रह सकते हैं, या आपकी नौकरी रह सकती है कि नहीं रह सकती है।
हम्म।
कितने लोगों की नौकरियां गई हैं सिर्फ इसलिए कि वो सरकार के विरोध में बोल रहे हैं।
नहीं, मैं अभी कुछ एक स्टडी देख रहा था, सीएमआई का आंकड़ा आया है अभी हाल में कि भयानक तौर पे पिछले पाँच सालों में मीडिया में जो, जो लोग एम्प्लॉयड थे उनका स्पेस बहुत श्रिंक हुआ है, आधे से ज़्यादा लोग बेरोज़गार हो गए हैं, और दुख की बात है कि आज के युग में बाकर साहब जैसे लोग नहीं हैं जो इस चीज़ को की आवाज़ उठाएं।
बेरोजगार हो गए। हाँ बिल्कुल।
जय जयशंकर जी ने इमरजेंसी की बात की, हम लोग हमेशा बात करते हैं कि किस तरह से मीडिया पे दमन हुआ था इमरजेंसी के के दौरान। हम ये भी बात करते हैं कि कैसे राजीव गांधी ने प्रेस को कंट्रोल करने के लिए कानून लाने की कोशिश की थी, तब मीडिया यूनाइटेडली एकजुट होकर उन्होंने लड़ाई की थी और उस कानून को लागू नहीं करने दिया गया था।
लड़ा था,
लेकिन आज मीडिया पे जो अटैक्स हो रहे हैं उसमें मीडिया के फ्रेटर्निटी से आपको किस तरह का रेजिस्टेंस देखने को मिलता है? मासूम साहब बताइए आप।
देखिए, आपने एक शेर सुना होगा, अकबर इलाहाबादी का बड़ा मशहूर शेर है, खींचो ना कमानों को न तलवार निकालो, जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो।
जी। जी।
ये बात दुरुस्त है कि मीडिया फ्रेटर्निटी की तरफ से इतना रेजिस्टेंस नहीं है, चूँकि मीडिया को खानों में बांट दिया गया है। एक नए किस्म का मीडिया हमें आज नज़र आता है जिसमें ऐसा लगता है कि वो प्रेस रिलीज जर्नलिज्म करता है।
जी।
अब वो प्रेस रिलीज किस शक्ल में होती है, उसकी शक्लें बदलती रहती हैं। मीडिया दरअसल जो ये जर्नलिज्म का काम है, जो ये सहाफ़त का काम है, ये तलवार की धार पे चलने का काम है।
जी।
और मैं समझता हूँ कि जितना आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी, जितना आपको दबाने की कोशिश की जाएगी, उतना ही आपकी ताकत बनेगी और आपको उभरने का मौका मिलेगा।
हम्म।
अगर हालात नॉर्मल है और आपकी बात को ठंडे पेटों बर्दाश्त किया जा रहा है, तो इसका मतलब ये आपकी बात का कहीं असर नहीं हो रहा है।
हम्म। जी।
सामने वाला अगर आपसे परेशान है तो इसका मतलब आपकी बात कहीं ना कहीं असर कर रही है।
हम्म।
जो कुछ आप लिख रहे हैं, जो कुछ आप बोल रहे हैं, वो जाकर के उसके उससे टकराता है और वो चाहता है कि इन आवाज़ों को बंद किया जाए। लेकिन इस किस्म की आवाज़ें, सच्चाई की आवाज़ आप वक्ती तौर पर दबा सकते हैं, लेकिन उन्हें परमानेंट आप खामोश नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
दुनिया की पूरी तारीख़ आप देख लीजिए कि जब भी सच को दबाने की कोशिश की गई है, वो पूरी ताकत के साथ उभरा है।
हम्म।
आज आप आप हिस्ट्री पढ़िए, और हिस्ट्री क्या बताती है? मौलवी मोहम्मद बाकर को अठारह सौ सत्तावन में शहीद किया गया, लेकिन हम आज उन्हें याद करने के लिए बैठे हैं।
जी।
एक सौ चौंसठ साल के बाद हम जिस आदमी को याद कर रहे हैं, वो इसीलिए याद कर रहे हैं कि वो सिस्टम के ख़िलाफ़ उसने रेजिस्ट किया और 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 पूरी पूरी जुर्रत के साथ उसने अपने अपनी जान पेश की, अपनी जान का नजराना पेश कर दिया।
और उस, उसी की वजह से अंग्रेज सरकार ने उसके खिलाफ स्टेप्स लिए और उनको तोप के गोले, गोले से उड़ा दिया गया।
जी जी, तोप के गोले से उड़ा दिया। तो ये जिन जिन लोगों ने सच्चाई का साथ दिया है और सच लिखा है, उन्हें तारीख ने हमेशा याद रखा है। और जिन्होंने सिस्टम का साथ दिया है, इस्टेब्लिशमेंट का साथ दिया है, उनका नामो निशान कहीं नहीं है तारीख में। आप उठा के देख लीजिए।
जी।
तो तो जो आवाम है, जो पब्लिक है, वो भी उन्हीं लोगों को पसंद करते हैं जिनमें जुर्रत होती है। और ये जर्नलिज्म का काम बेसिकली जुर्रत का काम है।
तो जयशंकर जी, हम ये कहें कि आज के युग में जिस तरह के दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, पत्रकार, हम हम तीनों पत्रकार हैं और हमारे युवा पत्रकार भी हैं, तो Maulvi Mohammad Baqar साहब को हम लोग एक रोल मॉडल, आदर्श रोल मॉडल के तौर पर किस तरह से हम लोग उन्हें पेश कर सकते हैं कि असली पत्रकारिता उनके पथ पर चलने की है।
ऐसा बहुत कम देखने को मिल रहा है आज की तारीख में। अगर देखिए तो जिस ढंग से लोग अब तो सेल्फी से प्रसन्न हो जाते हैं कि प्रधानमंत्री के साथ अगर हमारी सेल्फी हो जाए, हमारी पत्रकारिता धन्य हो गई है, तो इस बात से खुश हो जाते हैं लोग।
हम्म।
यही उनकी पत्रकारिता का आदर्श हो गया है। मौलवी बाकर हमारे आदर्श हो सकते हैं, लेकिन सारे पत्रकारों के आदर्श नहीं है, क्योंकि उनको सुविधा चाहिए, उनको सत्ता चाहिए, सत्ता में उनको सहभागिता चाहिए, उनको ग्लोरिफिकेशन चाहिए।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें तो मौलवी बाकर का, का जर्नलिज्म तो नहीं प्रदान कर सकता है।
जी।
उसके लिए जो हैं लोग जनता में बनेगा, ठीक है। आज आप उनकी आवाज़ बहुत ज़्यादा नहीं सुनाई देगी, क्योंकि जो भौह मीडिया है, हमारा जो मुख्य धारा का मीडिया है, वो सिर्फ सरकार की प्रशस्ति में ही लगा रहता है दिन रात, तो वो एक अलग पत्रकारिता हो सकती है।
हम्म।
लेकिन मौलवी बाकर की पत्रकारिता, जैसे उस समय भी चूंकि सौ डेढ़ सौ अखबार ही छाया होते थे मेरे ख्याल से, जैसे बता रहे थे ना कि उनकी कापियाँ छपती होंगी, लेकिन उसका असर तो पड़ता था, कानों कान लोगों पे खबर तो हो जाती थी, तभी तो इतना बड़ा, हाँ, उड़ा दिया, यही यही कर रहा हूँ मैं।
हम्म। नहीं, असर पड़ा होगा तभी तो अंग्रेजों ने उनको तोप से उड़ा दिया। अगर अगर अंग्रेज सरकार परेशान नहीं हुई थी।
तो आज भी वो पत्रकारिता है, क्योंकि आज भी दमन तो हो रहा है, लगातार दमन हो रहा है।
हम्म।
आप सोचिए कि मणिपुर में एक पत्रकार को इसलिए एनएसए के अंदर गिरफ्तार कर लिया जाता है कि वो लिखता है साहब, जो मध्य प्रदेश, अरे मणिपुर प्रदेश भाजपा के जो अध्यक्ष थे वो कोरोना से उनकी डेथ हो गई, तो कहा कि साहब कोरोना का इलाज जो है वो अंधविश्वास से नहीं हो सकता है, गोबर या गोमूत्र से नहीं हो सकता है, ज्ञान और विज्ञान से हो सकता है।
हम्म। जी।
सिर्फ ये लिखना उनका था कि इसलिए उनको राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पे खतरा बता दिया गया।
हम्म।
हाथरस में एक दलित बेटी के साथ बलात्कार हुआ, उसका शव रात के अंधेरे में उत्तर प्रदेश की पुलिस ने जला दिया। उसकी कवरेज करने के लिए एक सिद्दीक कप्पन नाम का पत्रकार जा रहा था, उसको आपने गिरफ्तार कर लिया, यूएपीए में डाल दिया।
जी। हम्म।
मतलब ये जो है, अभी भी जेल में है।
वो अभी भी जेल में है।
नहीं, सबसे बड़ी बात है कि देखिए आज Censorship नहीं है प्रेस के खिलाफ, जैसे डिफेमेशन बिल या आपने कहा बताया था राजीव गांधी लाए थे, इस तरह का कोई कानून नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो खूंखार कानून आपने ऑलरेडी बना रखे हैं, जो राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर हैं, उन कानूनों के तहत आज जर्नलिस्टों को गिरफ्तार किया जा रहा है, उनको टॉर्चर किया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है, जेलों में बंद किया जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात यह है, सोचने वाली बात है, लेकिन मुश्किल यही है कि चूँकि अभी आज की तारीख में ना तो जर्नलिस्टों की उस ढंग की कोई ताकतवर यूनियनें रह गई हैं, ना कोई इस तरह के संगठन रह गए जहां वो अपनी बात को रख सकें।
जी। खबर भी जो है पत्रकार कम, मतलब खबर आज कहीं और जनरेट हो रहे हैं और मीडिया के जो ज़्यादातर जो संस्थान हैं वो बस उनको बांटने के, उनके डिस्ट्रीब्यूशन के एवेन्यूज़ बन के रह गए हैं।
हाँ, मतलब आप सोचिए हमारा लेवल क्या है कि हम जैसे बात हो रही थी, हम दिव्य दृष्टि वाले पत्रकार हो गए।
जी।
आज का हमारा जो टीवी चैनल है, हमारे टीवी चैनल के जो बहुत बड़े संपादक, एंकर, मालिक जो भी हैं, अब उन्होंने देख लिया कि साहब अफगानिस्तान में कोई एक इमारत है जिसमें उस इसके पांचवें तल्ले पे आईएसआई की बैठक हो रही थी पाकिस्तान के लोग, वो बड़े फख्र से उस टॉक शो में कह रहे थे, कोई पाकिस्तानी उनके मेहमान भी बैठे थे, उनसे कि साहब हमारी पूरी नज़र रहती है आप दुनिया में कहाँ जाते हैं क्या करते हैं, वो हमारा सब सर्विलेंस हम लोग करते रहते हैं।
जी। जी। जी।
तो हमने देखा है कि वहाँ पे आप पाँचवीं मंजिल पे बैठक हो रही थी, आईएसआई के लोगों की बैठक हो रही है।
हम्म।
उस भाई ने बड़े अदब के साथ कहा कि हुजूर आला, सिर्फ इतना ही तरमीम कर लीजिए कि साहब उस बिल्डिंग में दो ही फ्लोर हैं, जिस बिल्डिंग का आप नाम बता रहा हूँ उसमें दो ही फ्लोर हैं।
जी जी। जी।
अब शर्म से उस आदमी को तो पानी नहीं मांगना चाहिए, मतलब माफ़ी मांगना चाहिए, कहना चाहिए कि हाँ हमसे गलती हुई है।
जी।
फिर सारे लोगों ने भी उसकी बात आ गई, लेकिन अभी तक उस बात माफ़ी तक नहीं मांगा। तो कोई उस ढंग की तो बात है ही नहीं है। अब तो यह है कि बस सरकार की कैसे हम हिंदू मुस्लिम डिवीजन कर लेंगे, कैसे उसके नाम पे अपनी टीआरपी बढ़ा लेंगे, यही हमारा जर्नलिज्म आज का है।
शायद जी। तो आज के दौर को देखते हुए बातचीत को हम अगर ख़त्म करने की तरफ ले जाएं तो आज के दौर में आपको लगता है कि मौलवी मोहम्मद बाकर के बारे में बहुत वाइड पब्लिसिटी करने की ज़रूरत है?
जी बिल्कुल ज़रूरत है। और आपको हैरत होगी ये जान करके कि कई पत्रकार ऐसे मुझे प्रेस क्लब में उस दिन मिले कि हमने आज पहली बार Maulvi Mohammad Baqar का नाम सुना है और इस किताब के ज़रिए से सामने आया है।
जी।
मैं एक बात आपको बीच में बताना चाहता हूँ।
जी जी।
मैंने एक चैप्टर इस किताब में लिखा है, गैगिंग एक्ट बनाया गया था एक, जो अंग्रेज सरकार ने बनाया था उस ज़माने में, जो पत्रकारिता थी, देसी पत्रकारिता जिसे वो कहते थे, उसका दमन करने के लिए ये एक्ट लाया गया था।
जी, अंग्रेज सरकार जी।
और उनका ख्याल था, जिसने वो बनाया था उसने कहा था कि एक हमारे इस सिस्टम के अंदर एक आज़ाद पत्रकारिता जो है वो बराह रास्त हमारे सिस्टम को चैलेंज कर रही है। लिहाजा ये दो बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें हैं कि आज़ाद पत्रकारिता पत्रकारिता को हम चालू नहीं रख सकते हैं, हमें उसको क्रश करना होगा, उसे दबाना होगा।
हम्म।
और उसने कहा था कि ये 200 साल तक इस एक्ट को नाफिज करना पड़ेगा, लेकिन इत्तेफाक से वो गैगिंग एक्ट एक साल भी बाकी नहीं रह पाया और प्रेस को आज़ादी देनी पड़ी उनको, और प्रेस आज़ाद हुआ।
जी।
फिर उसके बाद उन्होंने उन्होंने ये समझ लिया कि ये हमारी गलती थी कि हमने प्रेस को दबाने की और कुचलने की कोशिश की है।
तो आप मतलब हम लोगों की बातचीत का निचोड़ ये निकल के आता है कि आज़ाद पत्रकारिता और आज़ाद पत्रकारों से सत्ता को हमेशा से दिक्कत होती आई है और इसीलिए आज के युग में Maulvi Mohammad Baqar को याद करना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों को इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये
जी धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया।
थी हिंदुस्तान के पहले मार्टर्ड हिंदुस्तानी पत्रकार जो ना सिर्फ अंग्रेज़ सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाते रहे, बल्कि जो अठारह सौ सत्तावन की जो लड़ाई थी उसकी ठीक रिपोर्टिंग की और हिंदू मुसलमान यूनिटी के लिए लगातार प्रचार करते रहे। धन्यवाद ये कार्यक्रम देखने के लिए।